हेलो स्टुदेंट्स, वेल्कम्म तो माइ चैनल, इस्ट पार्ट है हमारा, P of X हमें गीवन है, X की पाव और 4-3, X-square-4, X-square-4, X-square-5, यह हमें गीवन है PX, पॉलिन्रोमिल P of X गीवन है, और पॉलिन्रोमिल G of X हमें गीवन है, X-square-1-X, तो हमें polynomial P of X को polynomial G of X से डिवाइट करना है इस पे जो highest degree हो है X ही पावर 4 इस polynomial में इस पावी polynomial में X के degree 2 है जो की highest power है जब हम डिवाइट करते हैं तो power सब्टेक्ट हुजाती तो कितनी है कि power X square अब यहाँ पर हम X square ले देंगे अब इस ही X square को multiply करेंगे X square plus 1 minus X अब जो को multiply करोगे तो X square को X square से करोगे तो X की power 4 plus X square को 1 से करोगे X square minus X square को X से करोगे तो X cube यह है X की power 4 यहाँ पर भी X की power 4 इसे के नीचे लिखेंगे यहाँ X square यहाँ भी X square इसको इसके नीचे लिखेंगे यह है minus X cube तो यहाँ minus x cube गिवन नहीं है तो आप इसको बहार लिखेंगे अब सबकी sign change कर दिजिए कर दिया हाँ इसका भी करेंगे यहाँ पर ऐगा plus okay यह plus 4x है तो आप प्लस 4x लिखेंगे polynomial में highest degree किस पर है x cube पर okay x cube डिवाइट करेंगे x square से इसको जब डिवाइट करेंगे तो हमारे पास x आगया plus x और इस x की multiply करेंगे इस पूरे polynomial से g of x से x square plus 1 minus x okay यह हमारा डिवाइजर है question का अब इसको डिवाइट करेंगे तो यह हो जाएगा x sorry इसको हम जब multiply करेंगे अब इनको यहाँ put करेंगे x cube को x cube के नीचे x को 4x के नीचे क्योंकि दोनों की पावसे में minus x square को x square के नीचे sign change कर दीजे बही यह positive हो यह भी negative हो गया यह हो गया cancel यह positive ही negative हो गया 3x यह negative है और यह positive है हम आई पास आगे minus 3x square और इस पर आएगा positive क्योंकि 4 पर बड़ा है plus का sign है इसलिए plus आए ओके और रह क्या गया plus 5 अब यहां देखेगा इस polynomial में highest degree किस पर है minus 3x square पर और इधर x square जब हम इनको divide करेंगे तो x square से x square कट गया तो बच्चा गया minus 3 minus 3 आप यहां लिखतीजे अब minus 3 की multiply होगी x square plus 1 minus x diviser से जब आप इसस multiply करेंगे minus 3 x square को minus 3 x square से करेंगे तो यह आएगा minus 3 को plus 1 से करोगे तो minus 3 minus 3 को minus x से करोगे तो plus 3 x okay अब रखो इनको यहां पर minus 3 x square को minus 3 x square के नीचे minus 3 को plus 5 के नीचे plus 3 x को plus 3 x के ही नीचे और अब सब के sign change कर दीजे ओके यह भी cancel हो गया यह negative यह positive यह भी cancel हो गया यह दोनों positive है तो यह 8 आगया हमारे पास question आया है x square plus x minus 3 q of x question क्या है q of x आया हमापर x square plus x minus 3 और remainder r of x आया हमारे पास 8 इस तरह से हमारे पने second part पर solve कर दिया आप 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 झाल झाल